ऐसी मज़ेदार और चटपटी मछली फ्राई की रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जिसे आप बनाएंगे तो आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। चटपटी और बहुत ही क्रिस्पी मछली फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली हूँ एक किलो मछली। ये ये रोहू मछली है। मछली पर पहले हम आधा नींबू निचोड़ लेते हैं, नमक डाल देते हैं एक चम्मच भरकर और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी। अच्छी तरह से मछली को नमक, हल्दी और नींबू के साथ मिक्स करेंगे और इसे इसी तरह से 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम मछली के लिए बना लेते हैं एक मसाला। इसके लिए हम पैन में लेंगे दो बड़े चम्मच साबुत धनिया, एक बड़ा चम्मच लेंगे ज़ीरा, एक छोटा चम्मच है अजवाइन और छः से सात सूखी तीखी वाली लाल मिर्चें लेते हैं। इन मसालों को मीडियम फ्लेम पर हमें सेक लेना है। मसाले से सौंधी खुशबू आ जाए और हल्का सा सुनहरा रंग आने लगे इस पर, इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। मसाले को ठंडा कर लेते हैं और इसे मैं डाल रही हूँ ग्राइंडिंग जार में। आप चाहें तो इस मसाले को दरदरा सा कूट भी सकते हैं। तो ग्राइंडिंग जार में डालने के बाद इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच डालेंगे इसमें गरम मसाले का पाउडर। अब इस मसाले को दरदरा सा ग्राइंड कर लेते हैं। तो मसाला रेडी है। मछली के ऊपर ये सारा मसाला डाल देंगे। थोड़ा सा मसाला हम इसमें बचा लेंगे, लास्ट में हम इसे मछली के ऊपर छिड़केंगे। तो मसाला डाल के मछली के साथ इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब हमें एक मिक्सचर बनाना है जिससे हम मछली को कोट करेंगे। तो मैं ले रही हूँ आधा कप इमली का पानी। आप चाहें तो इमली की जगह कोकम का पानी भी ले सकते हैं। इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच बेसन। साथ ही इसके डाल लेना है एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। इसे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा मछली के ऊपर। तो इन चीज़ों को अब अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। बेसन का सारा लंप निकाल देंगे और फिर इस मिक्सचर को हम डाल लेते हैं मछली के ऊपर।
मसाले के हिसाब का नमक डाल देते हैं।
इस मिक्सचर से मछली को हमें कोट कर लेना है। एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर लेते हैं। अब सारे मसालों के साथ मछली को हल्के हल्के हाथों से हम मिक्स कर लेते हैं। 15 से 20 मिनट के लिए इसे मैरिनेट कर लेते हैं और इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो इस मछली को मैं थोड़े से तेल में फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं इसे फ्राई कर रही हूँ सरसों के तेल में। तेल को मीडियम फ्लेम पर गरम करेंगे और तीन से चार पीस मैं एक ही टाइम पर फ्राई कर रही हूँ। एक तरफ इसे तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद पलट कर दूसरी तरफ से भी इसे पका लेते हैं। हर तरफ से अलट पलट करते हुए मछली पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम इसे पका लेते हैं। इस तरह से हम सारी मछली के टुकड़ों को फ्राई कर लेते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते इस पर डाल देते हैं और मसाला जो हमने बचाया हुआ है ये अब यहाँ पर छिड़क देंगे। मछली जब आप सर्व करें तो इस पर थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ लें और भी चटपटी हो जाएगी ये करारी मसालेदार मछली फ्राई।